हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। जैसे कि आप मुझे जानते हैं, मेरा नाम हुसैन है और आप देख रहे हैं Mumbai plus. दोस्तों, इस वक्त हम कब्रस्तान आए हुए हैं, Cheeta camp ke कब्रस्तान। यहाँ पर हम आए हुए हैं हिंदू सेमेट्री में। दोस्तों, यहाँ पर दो डेड बॉडी आई हुई है, जो लावारिस बॉडी होती है, जिसका कोई नहीं होता। दो बॉडी मिली है, एक Cheeta camp bus stop के पास और दूसरा एक मानखुर्द में। दोस्तों, ये दोनों बॉडी की 16 दिनों से पुलिस ने जानकारी ली। जानकारी लेने का जो ब्लड रिलेशन होते हैं वो ना मिलने की वजह से इनको आज यहाँ पर भेजा गया है दफनाने के लिए। और दोस्तों, मैं आप, हमारा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि Cheeta camp में अच्छे कामों को भी दिखाना हमारा काम है। तो अच्छे काम भी करने वाले बहुत हैं Cheeta camp के अंदर। तो इसी तरीके से पुलिस ने दो बॉडी को यहाँ पर लाया है डिस्कम्पोज करने के लिए। ये हिंदू हैं दोनों, इनका क्रियाक्रम किया जाएगा। तो इसकी जिम्मेदारी KARIM BABA को दी गई है। आइए KARIM BABA से बात करते हैं। KARIM BABA से पूछते हैं।
KARIM BABA, आपने।
ये दो डेड बॉडी को लाए हैं, Cheeta camp police station से आपको बुलाया जाता है, आपको ही बुलाया जाता है Cheeta camp के अंदर। अगर कोई बॉडी का काम हो या हॉस्पिटल में कोई ऐसा मरीज़ है जिसका कोई जानने वाला नहीं है, पहचानने वाला नहीं है, तो ऐसी कितनी बॉडी आप यहाँ पर लाते हैं?
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये अल्लाह का शुक्र है, ये बहुत बड़ी अच्छी बस्ती है Cheeta camp. यहाँ पे तमाम मस्जिद के, मंदिर के ज़िम्मेदार लोग हैं। उसके बाद भी अल्लाह ने ये काम के लिए मेरे को चुना। मैं अपने आप को नसीब वाला समझता हूँ और अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। ये जो बॉडी है ये 16 दिन पहले मानखुर्द स्टेशन, मानखुर्द ब्रिज के नीचे जो चौक है, वहाँ पे ये बॉडी भिखारी की मर के पड़ी थी। पाटिल साहब मेरे को बुलाए और बोले KARIM BABA, Jadav साहब बोले KARIM BABA ये लावारसी आदमी है, इसको लेके जाके राजावाड़ी में एडमिट करे, ये मर चुका था। उसके बाद में एक चौकी के बाजू में चाय की होटल है, वो होटल के एक बाहर एक आदमी सोने के लिए भिखारी आया, उसकी उम्र कम से कम 60-70 साल रहेंगी, वो भी मर गया। मैंने बॉडी जाके देखा, मेरे पास फ़ोटो वगैरह भी है। मैंने वो बॉडी लेके जाके भी राजावाड़ी मोर्चरी में रखा। पुलिस वाले मेरे को इसलिए बुलाते हैं कि मैं ये काम में फुल टाइम देता हूँ, इसलिए मुझको बुलाते हैं। और मैं पहले वीडियो में भी आपके चैनल के माध्यम से बताया था कि लेने देने का अपना चक्कर नहीं है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिससे काम ले। मेरा मकसद है कि खिदमत करना। ये इंसानों में मरा तो मेरा इस्लाम सिखाता है कि इंसानियत निभाओ। मैं ये अल्लाह रसूल के करम से वो निभा रहा हूँ। उसका धर्म अलग हो सकता है, मेरा कलमा एक हो सकता है। मसला ये है, ये चरिंदे परिंदे में जंगल में मरता तो इसको चरिंदे परिंदे लोग खाते। आज ये इंसानों में मरा है तो मेरा ईमानी फ़र्ज़ बनता है कि इस जो हिंदू धर्म से, रीत रिवाज से जो इसका क्रियाक्रम होता है, इसी तरह इंशाअल्लाह ताला इसको जलाया जाएगा। इसकी क्रियाक्रम के लिए मैं खड़ा हूँ और आगे भी खड़ूँगा, वो हिंदू भाई हो या मुसलमान भाई हो इंशाअल्लाह।
KARIM BABA, ये जो आप काम करते हैं, अभी पुलिस ने आपको ये जिम्मेदारी दी है, तो आपको पेमेंट्स का भी कुछ तो होगा, आपको पेमेंट्स मिलता होगा ना इसके लिए?
अल्लाह का शुक्र है, मेरे पास दिया, अल्लाह का दिया सब कुछ है, इसमें क्या लेना देना है। आज मौत मट्टी में लेना देना चलता तो आज इंसानियत ख़त्म हो जाती है। अच्छा, दुनिया है सौ मुँह सौ बात, दुनिया से मतलब नहीं है। काम करते रहो और आगे बढ़ते रहो। जब ख़रीदार नहीं होगा तो लेने वाला भी नहीं होगा। ये तो अल्लाह की रज़ा के लिए करते हैं और इंशाअल्लाह अल्लाह उसमें मदद करेगा। यही मेरी नीयत है भाई।
KARIM BABA, एक कुछ समय पहले आपको लेके विवाद हुआ था Cheeta camp के कब्रिस्तान के अंदर के कोरोना पेशेंट की बॉडी को लाके दफनाने का काम आप कर रहे हैं, क्या इस बार हम भरोसा करेंगे ये कोरोना पेशेंट नहीं है?
जी।
क्या आप हमें पेपर दिखा सकते हैं?
अल्लाह का शुक्र है, ट्रॉम्बे पुलिस स्टेशन के सीनियर अधिकारी, ट्रॉम्बे पुलिस स्टेशन के जादव साहब, इनके पास पूरा पेपर है, फ़ोटोज़ है। ये सोलह दिन मरे हुए लावारसी बॉडी है, ये कोई कोरोना का बॉडी नहीं है, ये हिंदू भाई मरा है। तो मेरा फ़र्ज़ बनता है इस बस्ती के अंदर, इस, इस पुलिस स्टेशन के अंदर कोई हिंदू भाई मुसलमान मरता है तो सारे रिश्तेदार लोग खड़े हो जाते। मैं अल्हम्दुलिल्लाह इनका वारिस बना और ला के मैं यहाँ इनको जला रहा हूँ। मैं अल्लाह को राज़ी करने के लिए काम कर रहा हूँ। और कुछ लोगों की ये तकलीफ़ थी, नाराज़गी थी, उनको कोई गलत फहमी रहेंगी। जब उनको गलत फहमी ख़त्म हो गई तो आज मेरी उनसे दुआ सलाम भी है। अल्लाह का शुक्र है, जो लोग नाराज़ थे वो मेरे करीब के लोग हैं। अच्छा, इन दुनिया में तो अच्छा बुरा चलता है, किसी के बहकावे में आते, जब उनको इस्लाम और कानून मालूम पड़ा तो आज मेरे साथ खड़ते, अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसी कोई बात नहीं, अल्लाह का शुक्र है भाई।
दोस्तों, हमारे साथ में तायरा आपा हैं। इससे पहले जब विवाद हुआ था तो सबसे आगे आने वाले तायरा आपा थे, क्योंकि Cheeta camp की फ़िक्र कहते हैं कि तायरा आपा मुझे है तो मैं आगे आऊँगी हर काम में। तायरा आपा, आज दो बॉडी को लेके आके जलाया जा रहा है, यहाँ पर क्रियाक्रम किया जा रहा है, क्या लगता है आपको, मतलब पिछली बार कोरोना की वजह से आपने अपने एरिया के सेफ्टी के लिए जो विवाद किया था, आज KARIM BABA बोल रहे हैं कि उनके पास लेटर है और ये बहुत अच्छा काम हो रहा है, इसमें आपको क्या लगता है?
अस्सलाम वालेकुम, मैं Cheeta camp से बोल रही हूँ। मेरा नाम है ताहिरा मोहम्मद सलीम शेख। मेरा बोलने का मतलब है को किसी की भी बॉडी रहो, हिंदू रहो मुसलमान रहो, जो एरिया का है वही एरिया में गड़ाए तो हम लोग को भी ज़रा सुकून मिलेगा। और जो ये है लावारिस जो बॉडी आई है दो, तो हम लोग को इससे कोई तकलीफ़ नहीं है। क्यों? उसी का कोई है ही नहीं, तो उसको कोई भी उठाएगा, करेगा, कुछ भी करेगा। मुझे कोई तकलीफ़ नहीं है और मेरे एरिया से भी कोई तकलीफ़ नहीं है। मैं यही चाहती हूँ कि जिसका कोई भी नहीं है उसको कोई भी आगे खड़ के कर सकता है। ये हम लोग को कुछ इसमें तकलीफ़ नहीं है। अस्सलाम वालेकुम।
शुक्रिया। जैसे कि देखा दोस्तों आप लोगों ने, पिछली बार जो विवाद था वो कोरोना को लेके था, उसके बाद आज जो हम देख रहे हैं बिल्कुल डिफरेंट है। काफ़ी अच्छा काम हो रहा है Cheeta camp में। हम भी यही चाहेंगे कि अच्छे काम को बढ़ावा दिया जाए Cheeta camp के अंदर, ताकि जो बुराई है हमारे Cheeta camp के अंदर एक दूसरे को लेकर, दूसरे को लेकर बुराई है वो ख़त्म हो जाए। शुक्रिया दोस्तों। मेरे साथ में कैमरा पर्सन कादर हुसैन है। वैसे तो आप मुझे जानते हैं, मेरा नाम हुसैन है। धन्यवाद।